आईए सुनते हैं मा कामाख्या मंदिर की कहानी असम के मध्य में गोहाटी शहर में निलांचल पहाडी के उपर स्थित एक ऐसा स्थान है जो दैविये शक्ती के सार को प्रतिध्वनित करता है मा कामाख्या मंदिर ये भक्ति उपासना का चौथा एपिसोड है मा कामाख्या मंदिर का इतिहास मा कामाख्या मंदिर का इतिहास के वदंतियों और कहानियों से भरा हुआ है ऐसा माना जाता है कि ये भारत की सबसे पुराने शक्ती पीठों में से एक है एक पवित्र स्थल जहां दिव्यस्त्री उर्जा या शक्ति का निवास माना जाता है ये कहानी भगवान शिव की पतनी सती के समय तक जाती है सती के पिता राजा दक्ष ने एक भव्य यग्य का आयोजन किया लेकिन भगवान शिव को आमंत्रित नहीं किया जिससे सती भावनात्मक रूप से परिशान हो गई, दुख और क्रोथ से उबर कर सती ने आत्म दाह कर लिया, भगवान शिव उनके इस आत्म दाह से इतने दुखी हुए, इतने परिशान हुए कि उन्होंने तांडव किया, उस लोग प्रिय तांडव की कहानी फिर कभी, ले और कामाख्या की दिवर्शक्ति के बारे में आईए जानते हैं, इस मंदर की अधिश्ठात्री देवी मा कामाख्या, प्रेम, स्रिजन और उर्वर्ता की शक्ति का प्रतीक हैं, भगतों का मानना है कि उनकी पूजा करने से भीतर की गहरी भावनाओं को उजागर किया जा सक जो ब्रम्हांडिये स्रिजन का प्रतीक है, दूर दूर से हजारों भगत उनका आशिरवाद लेने और अपनी अंतरतम भावनाओं से जुड़ने के लिए कामाख्या मंदर आते हैं, ये एक ऐसी जगह है जहां उत्कृष्ट प्राथनाएं, भगती के आशू और समर्पन की गहरी भावना एक साथ आती है, प्रसिद्ध अंबुबाची मेले सहित, मंदर के अनुठे अनुष्ठान, तिर्थियात्रियों के भावनात्मग और अध्यात्मिक अनुभव की उर बढ़ते हैं, मा कामाख्या का आशिरवाद भगतों का मानना है कि मा कामाख्या उन्हें असंख्य तरीकों से आशिरवाद देती हैं, चाहे वो जीवन की चुनावतियों से उबरने की शक्ती की तलाश हो या अपने एक्षाओं को पूरी करने की शक्ती, कामाख्या की दिव्वे उर्जा, उनके पवित्र निवास पर आने वाले सभी लोगों को सांत्वना और शशक्ति करन प्रदान करती है, इस आध्यात्मिक अभियान में हमारे साथ शामिल हों, क्योंकि हम गवाहाटी असंब में मा कामाख्या के सम्रिध इतिहास, शक्ती और भावनात्मक अनुनाद में गहराई से उतर पाए, ये प्रति त्रस्थानों की गहन अध्यात्मिक्ता का पता लगाने वाले अधिक ज्यानवर्धक एपिसोड के लिए भक्ती उपासना यूट्यूब चैनल की सदस्यता ले यानि उसे सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबा ले ताकि अगली कहानी आते ही आपको खबर हो जाए, फि के लिए अपनी दोस्त सारेका को दीजिये अनुमती, नमस्कार